नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी और आप देख रहे हैं देश का लोग प्रियो और विश्वसनी चैनल प्राइम टीवी तो अतीक को MPML कॉर्ट ने दोशी करार दिया है ये बड़ी और एहम खबर प्रियागरात से सामने आ रही है जहां माफिया अतीक एहमत के साथ ही अन कि अब MPML कोर्ट द्वारा अतीक अश्रफ को दोशी तो करार दिया गया है लेकिन अभी भी यहीं सवाल है कि आखिर अतीक को सजा कब मिलेगी तो हो सकता है अपसे कुछी देर में अतीक को सजा भी मिल जाए तो वहीं आपको बताते चले कि सुवक्त की ये एहम खबर है कि अतीक अमद एन ब्रदोस को दोशी करार दिया गया है अश्रफ को भी दोशी करार दिया गया है 2006 के उमेश पाल अफरण मामले में अतीक को दोशी करार दिया गया है सुबह से ही लगादार सबकी नजरेस खबर पर बनी हुई थी क्या अतीक को दोशी करार दिया जो आएगा कि अतीक को सजा मिलेगी तो आखिर का रब M.P.M.L. कोट का ये फैसला भी सामने आ चुका है और अतीक को दोशी करार दिया गया है लेकिन अब सजा का इंतजार है क्योंकि अतीक पर सौ से जादा मुकदमे दर्ज है लेकिन आज तक किसी भी मामले में सजा नहीं मिल पाई है तो वही एक बार फिर से अतीक कोपरेंट के मामले में दोशी करार दिया है लेकिन अब सजा का इंतजार लगातार किया जा रहा है और हो सकता है कि अब से मैज कुछ ही देर में सजा का एलान भी हो जाया और अतीक क्यामत को सजा भी मिल सकती है तो ये इस वक्त की बड़ी औ बाहर के भी इस्तिदिक ऐसी हो और अब एक बड़ी और एहम ख़बर निकल के सामनी आई है प्रियागराद से जहां अतीक एहमद को दोशी करार दिया है अश्रफ को भी दोशी करार दिया गया है तो मेशपाल अपरण के मामले में साल 2006 का यह केस था जुसमें अतीक एहमद को दोशी करार दिया गया है अश्रफ को भी दोशी करार दिया गया है यह वहीं अतीक एहमद है भगोड़ा भी घोशित किया जा चुका है वही अती क्यामत पर MPMLA कोर्ट ने आरोब जो है वो तै कर दिये हैं बस अब सजा का इंतजार है कि आखिर कब अती क्यामत को सजा मिलेगी अती क्यामत को उसके गुनाहों की सजा कब मिलेगी बस अब पूरा प्रियागराज के साथ पूरा यूपी अब इसी का इनतजार कर रहा है क्योंकि आती क्यामत वो नाम है जिससे पूर्वांचल खौफ खाता था जिससे बच्चे खौफ कहते थे तो अब उसी अती क्यामत को एक बार दोशी करार दिया गया है बस सजा का इनतजार है कड़ी सुरक्षा के बीच आज अतीक को MPML कोट में पेश किया गया वही पूरी पुलिस के अधिकारी के साथ करीबन तीन सो पुलिस कर्मी MPML कोट के बाहर मौजूद रहे जिसके बाद अभी ये फैसला आया है कि जो अतीक हमद है वो आरोपी पाई गई है जिनके बाद अब उन्हें करार दिया गया है कि वो दोशी है लेकिन अब बस सजा का इंतजार है और हो सकता है कि अब से मैं उसकुछी देर में इस वामले पर सजा भी आ जाए कि आखिर अती समय में ये भी साफ हो जाएगा कि अतीक एहमद को किन किन धाराओं में सजा सुनाई गई है क्योंकि अतीक एहमद अश्रफ को दोशी तो करार दिया गया है लेकिन अब बस सजा का इंतजार बाकी है आपको बताते चले कि 25 जनवरी 2005 को बसपा विधायक राजुपाल की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी इस केस में अतीक एहमद उसका भाई अश्रफ समेट कुछ पांच आरोपी नामजद थे जबकि चार अग्यात को आरोपी बनाय था और इस केस में राजुपाल के रिष्टेदार उमेश पाल मुख गवा था उमेश का 28 वरवरी 2006 को अपरन कर लिया गया था इसका आरोप अतीक एहमद और उसके साथियों पर लगा था और उमेश ने आरोप लगाय था कि अतीक ने उसके साथ मार पीट की हो और उन्हें जान से मारने की धमकी दी है वहीं 17 साल पुराने उमेश पाल अपरन केस में एक की मौत हो गई है वहीं कोर्ट थोड़ी देर बाद अब सदस उनाएगा इससे पहले सोंवार को अतीक एमत को गुजरात की सावरमती जेल से प्रियागराज लाए गया था उसके भाई को अश्रफ को भी बरेली जेल से प्रियागराज लाए गया था जिसके अलावे एक नियारोपी फरहान को भी यही लाए गया था तो 17 साल बाद और 17 साल पुराने केस में जो अतीक अश्रफ के साथ कुल 11 आरोपी हैं सभी दोशी करार दिये गए हैं लेकिन उन 11 आरोपियों में से एक आरोपी की मौत हो चुकी है वह अब इस मामले पर कोट थोड़ी देर में सजा भी सुनाएगा इन में से एक की मौत हो गई है और इससे पहले सोमवार को अतिक हमत को साबर मती से प्रियाग्राज के नैनी जेल लाये गया था साथी साथ अश्रफ को भी बरेली से प्रियागरास के नैनी जेल शिफ्ट किया गया था और ये भी आपको बता दे कि इन दोनों की ही बैरक अलग त्वराज पहली बार जब ये दोनों कोट में पेश हुए तो दोनों का आमना सामना भी हुआ है वई कोट ने अतीक हमद, अश्रफ, दिनेश पासी, अनसार अहमद उर्फ अनसार बाबा, खान सौलत हनीफ, फरहान, इसरार, आबित प्रधान, आशिक मली और अजाज जख्तर को दोशी करार दिया है तो हम ये आपको उस नामों की लिस्ट बता रहे थे जो दोशी करार दिये गए है एक आरोपी अनसार अहमद की इसमें मौत भी हो चुकी है, अभी अतीक अहमद अश्रफ और फरहान जेल में था और बागी आरोपी जमानत पर चल रहे थे लेकिन आज अमपी अमले कोट ने जब ये फैसला सुनाया है तो इससे साफ हो गया है कि ये सभी दोशी करार दिये गए हैं और अब से कुछी देर में सजा का एलान भी हो सकता है हो सकता है कि अतीक अहमद अन्ड कमपनी को सजा भी मिल जाए तो मेर्श वाल परन केस में अतीक अहमद को प्रशाग राज के अमपी अमले कोट ने दोश्वी करार दिया है 17 साल बाद इस केस में कोट ने फैसला सुनाया है तो सुबह सही पुलिस का कड़ा पैरा था प्रया गराज में नाणी जेल के बाहर सले के MPMLA कोर्ट तक और पूरे ही रस्ते पर चपे चपे पर पोलिस बलकी तैनाती की गई थी CCTV से निगरानी की जा रही थी जिसके बाद अतीक हैमत अश्रफ को MPMLA कोर्ट में पेश किया गया और जहां पर ये फैसला सुनाए गया कि ये सभी लोग जो है वो दोशी करार दिये गए है जिसके बाद अब थोड़ी ही देर में सजा का भी अलान हो सकता है और ये केस इसलिए भी काफी एहमाना जा रहा है क्योंकि अतीक हैमत पर सौसे जादा मुकद में दर्ज है लेकिन अभी तख किसी भी मामले पर अतीक हैमत को सजा नहीं सुनाई गई है अनसार एहमद दुर्फ, अनसार बाबा, खान, सौलत हनी, फरहान, इसरार, आबित प्रधान, आशिक मल्य और अजाज अक्तर को दोशी करार दिया है जब कि इनमें से एक आरोपी अनसार एहमद की मौत हो चुकी है अभी अतीक, एहमद अश्रफ और फरहान जेन में थे और बाकी आरोपी जमानत पर बाहर थे तो अतीक समेथ सभी दस आरोपी अब दोशी करार दिये गए हो और अब से कुछी देर में सजा कभी अलान हो सकता है क्योंकि आपको बताते चले कि 2006 में उमेश पाल का परण हुआ था राजुपाल हत्याकांड के मुख्या गवा हमाने जा रहे थे उमेश जिने भी इस साल मौत के घाट उतार दिया गया दिन दहडों में शपार पर गोरिया चली बंबारी हुई प्रियाग राज में जिसके बाद अब उनकिया परण के मामले में ये सजा सुनाई गई है 17 साल बाद इस केस में जो है वो कोट का फैसला आया है उन्हें दोशी करार दिया गया है बस अब सजा का इंतजार हो और आपसे कुछी देर में ऐसा हो सकता है कि अतीक एमत को सजा भी मिल जाए तो अतीक एमत अभी तक कई मामलों में दोशी तो करार दिये गए है लेकिन आज तक उन्हें सजा नहीं मिल पाए थी और आज एक बार फिर से अंपियमले कोट ने उन्हें दोशी करार दिया है बस अब सजा का इंतजार है कि आखिर कौन कौन सी धाराओं में अतीक को अतीक बच पाएंगे या नहीं और अतीक अब हाई कोट या सुप्रीम कोट कहा का दर्वाजा खट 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 आएंगे सजा मिलने के बाद ये देखना भी काफी एहम हो जाता है वहीं आपको बताते चले कि प्रियाग राज कोट के फैसले से अतीक अमद को सुप्रीम कोट से भी एक बेहदी बड़ा जटका लगा है दरसल अतीक के वकील ने सुप्रीम कोट में याचिका दाखिल कर जान को खत्रा बताय था वकील ने कोट से सुप्रीम कोट की मांग की थी इस पर सुप्रीम कोट ने कहा कि अतीक को जेल लाया गया है इस ये कोट का मामला नहीं है आप हाई कोट जाएए राज सुप्रीम कोट का ध्यान रखेगी तो हाई कोट की तरफ से भी अतीक अमद को एक बड़ा जटका लगा है क्योंकि अतीक हमत के वकीन ने कोट में याच का दाखिल करते हुए बताए था कि अतीक को जान का खत्रा है इस पर सुप्रीम कोट ने कहा कि ये सुप्रीम कोट का मसला नहीं है आप हाई कोट जाएए और राज इस रक्षा का ध्यान रखेगी तो वहीं इस फैसले के दिरबाद ही अतीक हमत को MPML कोट से भी एक बड़ा जटका लगा है और MPML कोट ने अतीक को दोशी करार दिया है बसब सजा का इंतजार है तो 17 साल बाद अस मामले पर अतीक को दोशी करार दिया गया है तो वहीं उमेश पाल की तरफ से कोट के अंदर उनके जो भांजे है व पांच बार विधायक रहे हैं एक बार सांसद रहे हैं और वहीं उनके पत्नी शायसता परवीन अभी बसपा का हिस्सा रही है लेकिन अतीक पांच बार विधायक और एक बार सांसद रहने के बावजूद भी अपराद की दुनिया से जुर्म की दुनिया से उनका गहरा ना चर्चित गेस्ट हाउस कांड के जखम घहरे थे जिसके बाद साल 2007 के बाद से अतीक एहमद का बुरा वक्त शुरू हुआ उनकी उल्टी गिंती शुरू हुई जिसके बाद अतीक एहमद एक ऐसे सांसत बने जने भगोडा भी गोशित कर दिया गया और जिसके बाद वो भुरका पहन कर एक बार आत्म समर्पण भी करने पहुचे थे और जब वो आत्म समर्पण करने पहुचे तो कहीं न कहीं उन्होंने विक्टिम कार्ट भी खेला जिस अफियाओं पर दंगाईयों पर अपरादियों पर बुल्डोजर चलता है जिसमें अतीक एहमद भी यूपी सरकार की रडार में आ जाते हैं अतीक एहमत के गुर्गों पर भी बुल्डोजर की कारवाई लगतार हमें प्रियागराज में देखने को मिली उनका मनुबल तोडने के लिए उनके गुर्गे को गुर्गों को खत्म करने के लिए अतीक गैंग का खत्मा करने के लिए सभी पर बुल्डोजर भी चलाए गया जमी दोस कर दी गई इमारते और ये भी कहा गया कि करोडों की संपत्ती को कुर्क किया गया है तो वहाई आज एक बार फिर से MPML कोट में जब अती क्यामद की पेशी हुई तो अती क्यामद अश्रफ के साथ कुल दस आरोपियों को सजा मिलने के उमीद जताई जोरी है क्योंकि इन सभी को दोशी करार दिया गया है इन में से एक की मौत हो चुकी है तो यूपी की चांद बाबा हत्याकान एक ऐसा हत्याकान था जिसने अतीक को क्राइम की दुनिया का बादशा बना दिया था अतीक पूर्वांचल का एक ऐसा नाम थे जिन से बच्चा बच्चा तक डड़ता था और कई बार अतीक के डर की वज़े से कितने सारे केस हैं जिन से लोगों ने नाम वापस ले लिया किस कितने केसे ऐसे हुए जिसके लोग गवाह नहीं बन पाए तो आज अंपीमले कोच ने अतीक एहमत को अश्रफ को दोशी करार दिया है उनके साथ कुल दस लोगों को और दोशी करारा गया है जिन में से एक की मौत हो गई है तो पूर्वांचल का वो चहरा जिसकी आदेश के बिना वहाँ का एक पत्ता नहीं हिलता था जिसने कहीं न कहीं सूबे के सत्ता में भी अपने अपराद के जरीए एक मजबूत पकड़ बनाई वो नाम था अतीक एहमत जिसकी उल्टी गिंती अब शुरू हो चुकी है वहिया जेंपीमले कोच ने अतीक एहमत को दोशी करार दिया है खरब से कुछ ही देर में सजा का भी एलान हो जाएगा तो ये देखने वाली बात होगी कि अतीक को आखिर कब तक सजा मिलती हैं और क्या सजा मिलती है और किन धाराओं में सजा मिलती है वही अतीक के साथ ही उनके पांच बेटे भी अपराद की दुनिया में काफी नाम कमा चुके हैं उमार एहमत इस वक्त लखनौ जेल में है अली एहमत इस वक्त नैनी जेल में है असद एहमद प्रियागराज में है जिन पर केस दर्श किया गया है प्रियागराज केस में आरोपी है वो भी एहजम एहमद नावालिग है अबान एहमद भी नावालिग है तो जिस तरीके से अतीक का अपराद की दुनिया से एक काला रिष्टा रहा है तो उनके बेटों का भी अपराद की और जुर्म की दुनिया से काफ़ी गहरा नाता रहा है क्योंकि इन में से जो तीन बेटे हैं उमर एहमद, अली एहमद, असाद एहमद इन में से दो बेटे एक लखनव जेल में है, दूसरा नैनी जेल में है तो एक प्रियागराज केस में भी आरोपी है तो वहीं अती क्यामत को MPMLA कोट से दोशी करार दिया गया है ये बड़ी और एहम ख़बर इस वक्त की लगतार, प्राइम टीवी के माधियम से हम आपको पहुचा आ रहे हैं तो आज MPMLA कोट ने अती क्यामत को दोशी करार दिया है बस अब सजा का इंतजार और हो सकता है अब से मैज कुछी देर में अती क्यामत को सजा भी मिल जाए किन-किन धाराओं में सजा मिलेगी ये तो थोड़ी देर में तै होने के उमीज अताई जा रही है उसके बाद अतीक का अगला कदम क्या होगा जो अतीक के वकील है उनका अगला कदम क्या होगा ये समय बताएगा और ये देखने वाली भी बात होगी तो वहीं इस दोरान अतीक के वकील का बयान भी सामनी आया है उन्होंने क्या कुछ कहा है चलिए आपको वो भी सुनाते हैं यह अपील का अधिकार है यह साब होगा अतीक का काउंडाउन शुरू हो चुका है तो वहीं अतीक हमद पर अगर वाकई में फैसला आता है आजी तो किन-किन धाराओं में फैसला आएगा और आगे क्या रुक अपना सकते हैं यह हम जानने के लिए अरुन तिरपाथी अलाबाद हाई कौर्ट के वकील सवक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं सर आपका प्राइम टीवी पर बहुत-बहुत स्वागत है अरुन जी आज MPMA कोट ने अतीक को दोशी करार दिया है बस सजा का इंतजार है तो अगर अतीक को सजा होती है तो किन-किन धाराओं में अतीक को सजा होगी देखिए यह तो तो फयरली ये है कि उनके जो अपराद हैं उस अपराद में संगीन धाराए हैं और जो कमसे कम 20 वर्ष के कारावाज की सजा की उमेद हम अधिवक्ता लोग लगा रहे हैं क्योंकि जिस तके से अपराधियों का हीरोईजन हुआ है कि वो हीरोट हो गया है हीरो की तरह से लाय और इस देश को और इस देश के नागरिकों को चाहे वो लेजिसलेटिव की बात हो या जुडीशरी की बात हो देखे अगर कोई आदमी सरयाम किसी पुलिस वाले की हत्या करता है या करवाता है तो सीधे सरकार को गोली मारता है तो पुलिस वाला को इंडिविज्वल ऐसा नह तो इस सरकार के लिए तो बहुत ही धन्यवाद की बात है कि यह कम से कम योगी सरकार में हम नागरिक अपने आपको सुरक्षित महसूस कर रहे हैं और एक ऐसे अप राधी को न्यायले के सामने खड़ा कर दिया गया है जिसका बड़ा नरशेंश और कुरूरतम इतिहास रहा है तो जुडीश्री में हम लोगी पूरी आस्था है और हिंदुस्तान का जो जस्टिस डिलेवरी सिस्टम है बड़ा मजबूत है बस यही जो देरी की कारवाई होती थी प्रिशाशन के अस्तर पर उस देरी को इन्होंने थोड़ा शीखर कर दिया है तो हम भी इंतिजार कर र मामले में सजा नहीं सुनाई गए तो ऐसा क्यों हुआ हमाम में सब नंगे हैं मुस्कान जी आप एक बात को हमेशा जान लिजेगा कि अतीक एहमत की इस्थिती एक किसी सक्षम दरवगा के काबू के बाहर की नहीं है लेकिन जब भी सरकारों के सरपरस्ती होगी तो कोई एक इसलिए इनके साथ यह समस्या है कि बाकी लोगों के तो ट्रायल होते हैं लोगों को बेल नहीं मिलती है 20-20 साल से लोग मुझरिम अपना सजा पूरी करके जेलों में बंद हैं लेकिन वो जो दूरदान्त लोग हैं वो चाहे इस पार्टी को हो चाहे उस पार्टी को हो वो केहमत का वो स्टेटमेंट याद है कि उन्होंने एक बार नैनी जेल से निकलते वे का तक एगर हिंदुस्तान में कोई कानून सच में है तो अभी तक मुझे पचास बर फासी हो जानी चाहिए तो निश्यत तोर पर और इनके पीछे बहुत से ऐसे लोग हैं जो हर वर्ग में जो हर इस्टिती में यह बात कहते हैं कि नहीं साव यह मुझरिम नहीं तो आज की तारिक में वह अदालत के सामने आज फैसले की घड़ी है और पूरे देश के नागरिकों को मुसकान जी इस चीज़ की पूरी तरह से व्यंगरता से इंतजार है कि इस देश में किसी अपरा अपराधी को सजा होती है कि नहीं सवाल यह है जिरमी बेंथम ने कहा था एक इंगलिश दार्शनिक है और जूरिस्ट है उसने कहा था क्राइम डेजन्ट पे अपराध कभी आपको कुछ नहीं देता है और उसने पनिश्मेंट थीरी के संदर में कहा था कि जो रेट्रिबे तो यह बहुत ही गंभीर विशे है आज मैंने एक और हमारे वाइट थी मैंने कहा अतीक का काफिला आ रहा था तो मैंने कहा बताओ एक अपराधी को हिंदुस्तान ने हीरो की तरह से बना दिया नायक की तरह से बना दिया तो यह शर्मनाक है सर मेरा अगला सवाल आप से ये है कि अतीक पर कई धाराओं में मुकंदमे दर्श किये हैं लेकिन अभी तक लोगों को उन धाराओं के बारे में नहीं पता है तो हम उन धाराओं के बारे में आप से जानना चाहेंगे जैसे की 147, 148 और 149 इन तीनो धाराओं में क्या अंतर है और ये क्या है ये तीनो धाराएं दरसल अभी मेरे सामने उनकी रिपोर्ट नहीं है उसके कुछ भी कहना मेरे लिए ठीक नहीं क्योंकि मैंने अतीक एहमेद के इस केस को फालो नहीं किया लेकिन जो अपराद और जस् उसके संदर में अभी कुछ कहना मेरे लिए जल्दवाजी अचा सर 364 ये कहा जा रहा है कि अतीक को हो सकता है कि इस धारा के तहट सजा दी जाते हैं ये धारा है क्या हम ये जानना चाहते हैं अभी मैं आपको बता देता हूँ दसल आप मेरे टीवी पे मेरे स्क्रीन पे आ नहीं रहेंगे तो कुछ कनेक्टिविटी की ऐसी प्रॉबलम है कि मैं सिंगल अपने आप से बात करता हुआ देख रहा हूँ तो थोड़ा सा ब्रेक करके मुझे पहले स्क्रीन पर लाइए अपने को स्क्रीन पर लाइक मैं आपको देख सकते हूँ जी सर मैं कोशिश करती ह क्यों मैं बात करती हूँ लेकिन सर मुझे पहले ये बताने की कोशिश करिये कि ये 364 धारा ए ये है क्या 364 धारा है के संदर में मुझे थोड़ा समय दीजे मैं अभी आपको बता देता हूँ जी लिगे ये जानना काफी है मुझा आता है कि माल नीजे कि अगर इनको सजा दे दी जाती है तो अब आतीक का अगला कदम क्या हो सकता है आतीक अपील में जाएंगे अपील जरसल है कि हाएं कि कड्नापी में है 364 में और अगर यह तो नails की तो आजवन कारावास के सजा हो सकता है कि इनको सुना है सके क्योंकि 364A में ये प्रावधान है कि अधिक्तम सजा या अजीवन कारावास की सजा हो सकती है और अधिक्तम सजा में हो सकता है कि फासी हो जा तो अतीक अहमत पर अगर इन वाकई में इस धारा में केस दर्ज होता है तो ये मुश्किल की बात होगी तो इसमें दर्ज है ही है देखे अब इसमें मामला यह है कि मृत्विया अजीवन कारावास के संदर में एक जज के पास यह लिबर्टी रहती है कि उसका जुडिशल मैंड जो कहता है कि अतीक एहमत का क्या रोल था उसमें क्या उसमें उनका इंटेंशन था किसी आदमी को नैप करने के पीछे क्या उनकी मेंसुरिया थी उनका आशय क्या था उसके पीछे इन सारी चीजों को देख करके वो मृत्विया आजीवन कारावास के बीच में कोई भी सजा उनको दी जा सकती है यह हमारे जो सेशन कोट के जस्टिस हैं यह उन पर डिपेंड करता है तो ज कि धाई से तीन बजे के लगबग मुझे लगता है सेंटेंस उनका सुनाया जाएगा जी वो सेंटेंस आएगा जब यह होगा कि इतने दिन की सजा इनको मिली है तब कोई बात इसपस्ट हो करके उसके बारे में हम लोग डिबेट करते हैं अभी कुछ भी कहना जलदबाजी अरुन जी इन पर सेस्टी एक्ट बलवा अवैद वसूली गैंक्सर एक्ट तमाम कई ऐसे जो गंभी धारों में केस दर्श किये गए लेकिन सर बच निकलने का क्या कुछ प्रावधान है क्योंकि हर बार ये बच निकलते थे ने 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 ये फिर एक मिस कंसेप्शन ह है और मिस इंटर्पेटेशन है कि बच निकलने का देखे ट्राइल जब तक नहीं हो रहा है ट्राइल शुरू हो और इनको क्लीन चिक बिल जाए तब तो आप कह सकती है कि बच निकलने लेकिन डियूरिंग ट्राइल अगर कोई बेल आउट है उसके मुकदमे नहीं लग रह रहा है तो यही लूप हो लो मैंने आपको शुरू में कहा है कि हमाम में सबने हैं लूप होल यहीं यहाँ पर जब भी सरकारे बदलती हैं हर सरकार के पास उनके अपने कुछ फेवरेट गैंस्टर होते हैं और कुछ सरकारे अलगातार S.E.I. जिन्होंने अपराधियों का राजनीति की करण किया और उसके बाद वो M.P. बने वो M.L.A. बने देश की विधाई का और संसद में बैठे यह दुर्भाग है इस देश का अरुंच आपको यह भी लगता कि 2005 का यह केस है और 2006 में अपरन का केस हुआ जिस पर आज उनक इंडियन जस्टेस डिलेवरे सिस्टम में यह आज की समस्या नहीं है यह 30 बरस पुराने समस्या है देखिए बहुत इसमस्च सी बात है कि आपको यह पता ही होगा कि जो सुप्रिम कोट है हाई कोट है यह कस्टोडियन है कांस्टिउशन की यह किसी भी इस्थिती में अपन करने की गैरेंटी देती है हमारी जो हैर जुडिश्री कर रही है जिसको हम सेशन्स को ट्या कहते हैं यहां पर वही वाली बात आती है कि इस पूरे जो परिद्रिश है राजनेते यह अब शायद आगे अच्छा उत्रोत्तर बेहतर हो रहा है अब नरेन्द मोदी जी की नेतरित में इधर योगी जी के नेतरित में कि कुछ तो लगाम कसी गई है और ये जो लगाम कसी गई है ये हिंदुस्तान के लिए प्राण वायू है ये अगर इने सजा हो जाती है इने सजा होती है जितने भी अपराधी मैं नाम नहीं लूंगा उसमें बहुत से ऐसे हैं जो भारती जंता पार्टी में भी हैं या अने पार्टीयों में भी है लेकिन अगर अपराधियों को ये पता चल जाए कि भारत का कानून मुझे सजा देगा तो मैं मुसकान जी आपको बताओं हम लोग नबे में पढ़ने आये थे लाहबाद और तब अतीक अहमद धीरे धीरे बदमाश हो रहे थे और 2022 तक आते आते आतीक अहमद बंद हैं, उनके भाई बंद हैं, उनके बेटे बंद हैं, उनकी पत्नी रो रही हैं, उनके कोई रिशदार जामने नहीं आ रहे हैं, बुल्डोजर से द्वस्त हो गया, पहले लोग अपराधियों के बगल में पोटों खिचा करके हीरो समझते और चीफ मिनिस्टर आफ उत्तर प्रदेश, बल्कुल, सर अभी जिसे कि आपने जिक्र किया कि जब भी प्रदेश में सरकारे बदलती हैं, तो उनके कुछ पसंदीदा जो गुंडे होते हैं, या कुछ गुर्गे होते हैं, जिनको वो संद्रक्षन देते हैं, तो क्या अती साहिं जीस प्रेश्न का उत्तर यहाँ का उत्तर प्रदेश का बच्चा बच्चा जानता है, कि सीना ठोक करके अपराधी कहते हैं कुछ पार्टियों में, इन पार्टियों की सरकारे आती हैं, कि हमारा कुछ नहीं बिगढ सीकता है, क्योंकि हम वोट बैंक की राजनीत में समीकरण के हिस्से हैं वो समीकरण ही नहीं पूरा होता है बिना इनके अंदर आने से तो यह तेक लंबा इतिहास रहा है उस पार्टी का नाम लेना उजित नहीं है मैं कोई प्रिदेश का नागरिक होने के नाते मैं अपूर्व हर्ष और उल्लास की बात समझता हूं कि योगी जी ने या उनकी पुलिस ने या हमारी पुलिस ने अतीक को सुरक्षित गुजरात से इलहाबाद लाया सुरक्षित नैनी जेल से अदालत तक पहुचाया और अतीक कटगरे में खड़े हो करके अपने उपर की सजा सुनेंगे और अगर ये पाया जाएगा कि उन्होंने बदनियत से किसी का पहरण किया है या उसकी जान ली है या उसकी संपत्ती का पहरण किया है तो उन्हें नि अधिवक्त तर जो है वो प्रदर्शन भी करते हुए नजर आए उन्होंने जूते दिखाते हुए प्रदर्शन किया तो उस प्रदर्शन की वज़ा क्या रही देखिए फिर वही बात है एक समू है वकील दसजार की संख्या में है उन में से बहुत ऐसे हैं जो किसी माफिय को या किसी आदमी को ये मान के चलते हैं कि साब इसका फैसला जो सरकार या जजजेस कर रहे हैं ये गलत कर रहे हैं ये गलत है नहीं होना चाहिए और कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो उनकी नजर में अपना नंबर बढ़ाते हैं कि देखिए हमने ये किया था आपके जबक एक genuine advocate और justice delivery system का कोई भी agency सिर्फ इतना तैंक करती है कि दो वकील आपस में पहस करते हैं बराबरी में, माननी न्यायले उसको सुनती है, दोनों के मुल्यों को बातों की मुल्य तरकों के और उनके arguments को value करते हुए एक judgment देती है, इसमें कहीं जरूरत नहीं थी, कि इतनी भीड़ वहाँ, एक तफाक से मैं भी वहाँ था, एक मुकदमे के सिलसले में गया था, मैंने वहाँ पे एक TV चैनल पे बाइट दी, मैंने कहा कि एक सामानने से अपरादी को hero बना दिया है, ये गलत है, हिंदुस्तान के नवजवान और बच्चों के लिए ये आदर् करना गलत, उसको अगर दो आदमी लेके आए लेके जाएं लेकिन ठीक है, कभी कभी ऐसा भी होता है कि किसी अपरादी को कोई दूसरा गोली मार देता है और जनता कहती कि सरकार ने मरवा दिया, तो कई एंगिल है अतिक एहमत के साथ जुड़े हुए, वो गाड़ी पलटन भी बदनियती थी, तो इस मामले में सरकार ने बड़ा ही फेर काम किया है, और निश्यत तोर पर लोगों की आस्ता इस सरकार के कारिकुशलता पर और बढ़ेगी, उसने कहीं जादा सर, पुलिस ने बेहदी सक्रियता से काम किया, क्योंकि रगातार कहीं पुलिस पर भी ये लगाय जा रहे थे, कि उनकी सेफ्टी का क्या होगा, कि सेक्योरिटी का क्या होगा, लेकिन सर अक बार फिर से जब फैसला आएगा, तो हम आपके साथ एक बार फिर से जुड़ेंगे, और ये समझने कि आप से कोशिच और जिन धाराओं में अगर अती कहमत का सजा सुनाई कि जैसे ही अगर उनको आज सजा सुना दी जाती है तो हम आपसे एक बार दुबारा संपर्ग साथने को और सब कुछ प्रक्रिया समझने का प्रयास करेंगे धन्यवाद अरुन जी प्राइम टीवी पर हमारे साथ जुनने के लिए धन्यवाद मसका जी अतीक एहमद को दोशी तो करार दिया गया है बस सजा का इंतजार हमने ये समझने के कोशिश की कि अगर अतीक को आज सजा सुनाई जाती है तो वो किन किन धाराओं में होंगी लेकिन जब तक फैसला नहीं आएगा जब तक उनको सजा नहीं मिल जाएगी तब तक यह कहना गदिमा दर्श किया गया था किन किन धाराओं में हुझने सजा सुनाई गई है क्योंकि अब सभी इसी बात कर इंदजार कर रहे हैं कि अतीक एहमत को आकिर सजा कब होगी और कितनी सजा होगी किन-किन धाराओं में सजा होगी लेकिन अगर सूत्रों की माने तो 364 ए ऐसी सजा है जो जो ऐसी धारा है जुसमें अतीक को सबसे जादा डर है क्योंकि अधिक्तम सजा फासी या आजीवन कारावास के इस धारा के तहत अतीक को सजा सुनाई जाती है क्योंकि अगर सूत्रों के माने तो 364 ए के तहत भी अतीक पर केस दर्ज किया गया है वही 147, 148, 149, 330, 341, 504, 506, 352 और 364 के साथ तमाम ऐसी धाराई है जिन पर मुकदमा दर्ज किया गया हाती कियामत के उपर लेकिन हैरानी के बाद यह है कि इतनी धाराओं में मुकदमा दर दर्ज है 100 से अधिक केस दर्ज है लेकिन उसके बावजूद भी आकिर अतीक हर बार सदा से कैसे बच जाते थे यह काफी एहम है डकैती के दौरान हत्या, S.C.S.T. Act, बलवा अवैद वसूली, गैंग्स्टर एक्ट समेत गंभीर धाराओं में अतीक पर केस दर्ज है वही 2001-2003 और 2004 ऐसे साल थे इस सालों के दौरान अतीक एहमत पर जितने भी मुकदमे दर्ज के गए थे उन सभी मुकदमों को बंद कर दिया गया या आगे रिपोर्ट ही नहीं पेश की गई जिसके बाद अतीक एहमत काफी सारे केसे ऐसे थे जिन से बरी हो गई या कोई वो दोशी सिद्ध ही नहीं हुए लेकिन आखिरकार साल 2006 में अपरण जो अतीक एहमत द्वाराओं में शपाल का किया गया था उनके गुरगो द्वारा किया गया था आज उस पर प्रियाग राज की MPML कोट ने उनने दोशी करार दिया गया है और अपसे कुछी देर में हो सकता है कि आज सजा का भी एलान हो जाए तो गुनाहों का भी हिसाब होगा क्योंकि अतीक एहमत के गुनाहों की उनके परिवार के गुनाहों की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है अतीक एहमत के गुनाहों का काउंट डाउन अब शुरू हो चुका है साल 2007 वो साल था जब अतीक एहमत की उल्टी गिंती शुरू ह हुई थी क्योंकि साल 2007 में जब सूबे में मायवती की सरकार आई तो अती क्यामद भागे भागे फिरने लगे और यहीं वो साल था जिसके बाद अती क्यामद की लगातार मुश्किले बढ़ती गई तो वहीं आज साल 2023 है और आज MPMLA कोच में प्रियागराज में अती की पेश हुई जिसके बाद उन्हें MPMLA कोट ने दोशी करार दिया है तो चले आपको सीधा तो चले आपको सीधा ले चलते हैं कॉंग्रेस की प्रेस वारता में इस दौरान क्या कुछ कह रहे हैं कॉंग्रेस की प्रवक्ता या नेता यह भी सुनना काफी जरूरी है उसमें राहूल जी को दो साल की सजा सुनाई जाती है जो कि अधिक्तम और चोबिस मार्च को लोकसभा सचवाले ने राहूल जी के सदस्त्या समाप्त करते हैं